हेलो फ्रेंड्स आज हम आपके लिए न्यू डिजैन लेकर आए हैं देखने में जितना ये सुन्दर है उतना ही बनाने में आसान है आप इसे किसी भी प्रजेक्ट में डाल सकते हो लेडी स्वेटर जैन स्वेटर बेवी स्वेटर चार रों का ये डिजैन है चार चार फंदों का ये डिजैन है राइट साइड से ये ऐसा दिखता है रों साइड से ये ऐसा दिखता है आए इसे शुरू करें इसमें मैंने चोवी पंदे लिये हैं चार चार फंदों का ये डिजैन है पहला बंदा उतारेंगे सीधा बंदा बनाएंगे फिर दो बार धागा गुमाएंगे सीधा बंदा बनाएंगे दो बार धागा गुमाएंगे देखिए फ्रेंट्स सारी से लाई है सी डालेंगे दागा गुमाएंगे फंद सी दाबनाएंगे दो अबर दागा गुमाएंगे इसे निफंद सी दाबनाएंगे फिर दागा गुमाएंगे सी दाबनाएंगे दो बर दागा गुमाएंगे दो बर दागा गुमाएंगे दो बर दागा गुमाएंगे फंद सी दाबनाएंगे अब पूरी रुए से रूपेर करनी है दो वर्दागा गुमाना है एक फंदा सिधा बनाना है दो वर्दा गुमाना है करना है पूरी रुए से हिड़ानी है हुए चार रूकों इक जाईनें तो इसी हित्धा बनाएंगों दो बंधा को मातं है ढक है नुए दो भर्ण दागा को माएंगे है कि एक प हमारा चिदा को collaborations अे भुर्दागि मेँ और शीडब नएग हो गुलत यंदा शीडब नैंगी तो अब अगमाई इए दोगे चान्द सी फ़ुडब न एगला के तक दोड़दाग हो गुम एग है दोगे है आस्थ न इल्य दोंत ऑगमाई गुलता शीडब्根ैड जट में अवांट शीडज एक फंदा बच गया है इसी दा बनाएंगे इस चैन बन जाएगी जी पैटन ऐसी रिपीट करना है पहला फंदा वतारेंगे अब जो हमने दो वर दागा गुमाय था उस थागे को ऐसे वतारेंगे यह फंदा ऐसे कीचेंगे इसको ऐसी लूज रखना है यह दागा ऐसे उतारेंगे जी फंदा हमने बनाया था सीधे वाला इसको ऐसे उतारेंगे जो हमने वो दागा गुमाय था इसको ऐसे लूज करना है यह दो वर दागा गुमाय था इसको उतारेंगे यह सीधा फंदा ऐस लोस्कर ना ये पूरेर ऐसे ही करनी है गड़ाख दारेंगे कि एलवी देखी फ्रेंडस एज पर प्रेंद से चार फंदें होगे इस चार फंदों को इस सवाईप डालेंगे कि फिल के बीच में से ए पिपनाना है दागा पीछे करेंगे पीक्षे की साइड से बन्दद यह लूप निकाल लें देखिए ऐसे धागा गुमाएंगे इसको ऐसे बनाना है लूज बनाना एक्ट रहा है फिर इन चारों के बीच में से बनाना है बैक से चार वार ऐसे ही धागा बनाना है कि दो कि फिर दूसरी वार जैसे हमने पहले निकाला था पीछे की तरफ से फंदों के बीच में से ऐसे कि तेन यह चौति वार इन फंदों के बीच में से निकालेंगे कि देखिए फेंडर इसको उतार देए पिर आगे बीची करेंगे है यह अजो हमने ना को मैसके उतार जारेंगे फ्री में से कि और फिर कि चार चार फंदों का यह डिजाइन है यह देखिए एक दो तेन चार चार फंद हमने इस लाई पर लेने हैं कि फिर चार फंदों में से ऐसे सलाई निकाल लेंगे करें की एक-दो करेंगे एक दो तीन चार की एक तो तो गया आए इनके बीच में से आजась निकाल गालेंगे माइसे ऊक्षप इसको इसी बनाएब इन बीच में से ऐसे निकालहें Pang दो लूज है फिर दागा लुमाएंगे फिर इसको ऐसी बनाएं लूस और बिनाये पिछे की तरफ से फिर बीज में टालेंगे कर एक और लग आएंगे यह देखिए इन चारों में से फिर बैक से तरफ से लाइंगे पीछे की तरफ से बनाएंगे यह देखिए पर चार वर यह हमने बना लिया है एक दो तीन चार फिर इसको सलाई से उतारेंगे फिर दहागे पीछी रखेंगे फिर यह जो हमने फंदा गुमाया देश को उतारेंगे सीधे वाला फंदा को लूज करेंगे फिर दहागे वाला फंदे को लूज करेंगे दो तीन चार चार पंदाओं का यह डिजाइन है इसको दूसरे सलाई पर पोड़ करेंगे यहां से सलाई डालेंगे पीछे की तरफ एसी सको बनाएंगे इस दहागे को लूज ही रकना है चार पर सलाई बनानें दौबर ऐसे डालनी है दौबर बैक सैड से बीचे की तरफ से हैं कि पीच में से स्लाइड डालेंगे ऐसे करके बिनेंगे फिर रूज बन जाएंगे तीन फंद एक दो तीन फिर बैक सैड से स्लाइड डालेंगे फिर ऐसे संद बनाएंगे यह एक्टर चार फंदे बनेंगे एक दो तीन चार फिर हमने ऐसे स्लाइड रूटार लें फिर यह दागा अटारेंगे सीधा फंद लूज करेंगे इसको उतारेंगे सिधा फंद लूज करेंगे दो अधियर फिर फंद दीख उतारेंगे चार में स्कुताओं प्रणा एंद जो अब विच shy करेंगे इसके बीच में से स्लाइड नकालेंगे पीछे manager से देखिए यह मैने सोकुद्धों में से निकाली है इधर से नकाली है इसको ऐसे बनाएंगे मैंको ऐसे आसे फिर फंद技 म से स्लाइब निकालेंगे तर फिर बीच में सी निकालेंगे तेन ऐसे पंदों के बैक साइड से निकालेंगे तरफ निकाल नहीं है दोंगे बीच में से निकार दिया है इसको स्लाइसे इतार लेंगे इसी दावन्दा इतारेंगे एक कि दो कि तीन कि शॉर कि देखेंगे चार फंदे इस लाई पता रहेंगे फिर पीछे से स्लाई घुमाएंगे इसको अश्ट्रा फंदा बनाएंगे ऐा कि एफिर बैक साइड से रंदो समय से एंनका लेंगे कि इसे बनाएंगे दोरु वन्देट बनेगे फिर बीच में वलब करको लेंगे घृरो। पूर्प साइड से से नकालेंगे पिर पूर्प दंगकर के बनाएंगे ुज़र। 4 पंदे बनाएं एक 2 3 चार इसको उतारेंगे ये फंदा सीधा ही बनाएंगे आगे दागा करेंगे दो फंदे उल्टे बनाएंगे एक थंदा उल्टे एक सीधा बनाएंगे ये ऐसे देखी चैन बन जाएंगे अब ये सलाई पीछे की तरफ से डालनी है पहला फंदा उतारेंगे पूरी रो ये सीधी बननी है एक दो त्री चार पूरी रो सीधी बनानी है एक रो सीधी बनानी है एक रो वोल्टी बनानी है चार रो का ये डिजाइन है देखिए फ्रेंट्स बनके बहुत अच्छा लगेगा अच्छा लगे अच्छा लिए पूरी रो सीधी डालनी है अब बहुत एजी डिजाइन है किसी भी प्रजेक्ट में आप इस कप्लाई कर सकते हैं लास्ट वाला पंदस हीधा डालेंगे चोथी रो उल्टी बनाएंगे पहले पंदस लिप करेंगे पूरी रो उल्टी ही बनाने है ये दो सलाई है उल्टी सीधी बनाने है पूरी रो उल्टी बनाने है लास्ट वाला पंदस डालेंगे तै दुआरा करेंगे पहला पंदस लिप करेंगे पंदस डालेंगे 2 बार द्धा गुमाएंगे उल्टी पहले जैसे इस फंदस डालेंगे दो बार ध魚 remains मैंगे फिरेंद सिदा बनाएंगे दो बार धागा गुमाएंगे पिछे की तरफ से फिरेंद सिदा बनाएंगे दो बार धा confidently śa ോ це viktigt െ ओ आगे कि दो ऐखाना गुमाएं गें से पर अलवन है मैं ऑनधा सिथा बनाना कि दोबर नजहाया कि दरी हम आने कम के दूषि का चरला भी पतेजा बना दो बर धागा गुमाएंगे, फंदा सिता बनाएंगे, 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 दो बर धागा गुमाएंगे, एक फंदा सिता फिर दागा गुमाएंगे, दो बर दागा गुमाएंगे, फंदसी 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 दागा गुमा कि वर दागा कुमाएंगे एक बंद सी दबनाएंगे फिर दो बर दागा कुमाएंगे एक बंद सी दबनाएंगे फिर दागा कुमाएंगे एक बंद सी दबनाएंगे फिर दागा कुमाएंगे एक बंद सी दबनाएंगे फिर दो बर दागा कुमाएंगे एक बंद सी अब उल्टी साड़ से देखिए द्यान से देखिए फ्रेंस उल्टी साड़ से पहला फंदा स्लिप करेंगे कि यह जो हमने दो बार दागा गुमाया तो स्पंदेव ऐसे वता रहेंगे सीधा फंदा ऐसे लोज करेंगे फिर दागा वतारेंगे सीधा फंदा ऐसे लोज करेंगे फिर दागा वतारेंगे सीधा फंदा लोज करेंगे देखिए चार फंदे हैं में पूर को स्क्राइब डालेंगे से जालिशरादेश्य करेंगे अ है यह देखिए बैक सड्स आइसे सलाई निकालेंगे यह कि करा फंदा बनाएंगे लोज और फिर दोबारा बैक से से पस्राइब निकालेंगे फंदों में से चारों में से पंदा और बनाएंगे मिदो के बीच मिसस लाइन का लेंगे पिर ईपंदाहुर बनाएं एक्ट रचात तीन यह लूज रखना फिर बैक्साइड डालेंगे ऐसे बैक्साइड से बनाएंगे चार इस बंदे वुटार देंगे देखिए चार फंदे फिर उतारेंगे इनको लूजी करना है चार चार फंदों का यह डीजाइन है चार फंदे इसलाई पर डालेंगे चार फंदों के बीच में से यह सलाई निकालेंगे फिर फंदा बनाएंगे बैक साइड से फिर इक बार सलाई निकालेंगे एक और फंदा बनाएंगे फिर बीच में से सलाई निकालेंगे एक और फंदा बनाएंगे फिर बैक साइड से चार फंदों में से सलाई निकालेंगे एक एक्स्ट्रा फंदा और बनाएगा देखिए विन चार फंदे हैं एक दो तीन चार चार फंदों का ये डीजाइन है एक दो तीन चार चारों फंदे में स्लई डालेंगे बैक साइड से ऐसे फिर इसको बनाएंगे एक्स्ट्रा फंदा फिर बैक साइड से बीच में से सलाई डालेंगे इक फंदा और बनाएंगे इसका लूज कर लें नि फिर बीच में से सलाई नकालेंगे पहले हमने清 सम बैक साड बीच मेंगे है चार बनाए चार चार फंदों की दीरे fan कि यह देखिए फ्रेंड्स एक दो तीन चार और फिर चार फंद वतारेंगे एक फंद दो इनको ऐसे लूज करना है कीच कर तेन चार चार फंदो को हमी सलाई पर उतारेंगे फिर बैक साइड से सलाई ले जाएंगे एक फंद एक टर बनाएंगे दिखें ऐसे लोज फिर बैक साइड से चारों फंदों में से स्लाई निकालेंगे एक और फंदा बनाएंगे तो आप बीच में से स्लाई निकालेंगे तें फिर बैक सैड से फंदों में से स्लाई निकालेंगे चार इन चारों को उतार देंगे फिर चार फंदे उतारेंगे सीधा फंदा लोस करें एक फिर जी दो बार हमने धागा गुमाया था इसको ऐसे उतार देंगे सीधा फंदा उतार के इसको लोस करेंगे ऐसे दो तेन चार इसको ऐसे खीच देंगे देखिए इन फंदों को इस लाइप उतार के फिर बैक साइड से स्लाइन कालनी है ऐसे एक लूप बनाएंगे फिर बैक साइड से चार फंदों में से स्लाइन कालनी है दो फंदे बनगे एक्स्ट्रा फिर तीसरी बार बीच में से स्लाइन कालनी है तीन फंदे बनगे अब बैक साइड से चार फंदों में से स्लाइन कालनी है यह चार फंदे बनगे एक दो तीन चार दो फंदे ऐसे बनाएंगे एक सीधा एक उल्टा लास्ट वाडा पंदा सीधा बनाएंगे ताकि यह चैन बन जाएा- यह पूरी रो सीधी ही बनानी है एक सलाइ सीधी बनाने है एक सलाइ उल्टी बनानी है चार रोका है यह डिजाइन है चार चार फंद होगा बहुत यह असान डिजाइन है यह डिजाइन को जानने के लिए वीडियो को आन तक देखें ताकि चीतना समझा जाए यह बनकर बहुत सुन्दर लगेगा पूरी रोग सीधी ही डालने है एक सलाइ सीधी यह देखें लिए ऐसे जाली सी बन जाए ही झाली स्वाफ़ बहुत से जाए है